फ्रेंड्स, मेरे इस palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूँगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊँगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है एक स्क्वायरिश शेप में नजर आ रही है, कुछ इस तरह की शेप इनकी हथेली की। तो यहाँ पर काफी हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को शो करती है। और अगर फिंगर्स की लेंथ को देखा जाए यहाँ पर तो आप देख सकते हैं इनके फिंगर्स में बृहस्पति फिंगर की लेंथ काफी अच्छी है और थोड़ा सा झुकाव बृहस्पति फिंगर का शनि फिंगर की तरफ हो रहा है। कुछ इस तरह की शेप इनकी फिंगर की यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ से थोड़ी सी टिल्टेशन शनि फिंगर की तरफ होती है और शनि फिंगर काफी स्ट्रेट है और बिल्कुल थिकनेस में काफी अच्छी है, जिसकी वजह से काफी हार्ड वर्किंग नेचर रहेगी। लेकिन बृहस्पति फिंगर की लेंथ भी यहाँ पर काफी अच्छी है, जिसकी वजह से नॉलेज काफी अच्छी रहेगी, स्पिरिचुअलिटी रहेगी। क्योंकि जब भी शनि फिंगर का झुकाव सॉरी बृहस्पति फिंगर का झुकाव जो है वो शनि फिंगर की तरफ होता है तो ऐसे व्यक्ति काफी ज्यादा स्पिरिचुअल हो जाते हैं और अपनी लाइफ में जैसे जैसे एज बढ़ती है स्पिरिचुअलिटी की तरफ इनका झुकाव और भी ज्यादा बढ़ता जाता है। गुरु फिंगर का अच्छी लेंथ में होना व्यक्ति को नॉलेजेबल तो बनाता ही है, साथ ही साथ ऐसे व्यक्ति के भीतर थोड़ी सी ईगो भी रह सकती है अपनी नॉलेज की वजह से। और अगर यहाँ पर देखा जाए इनके सूर्य फिंगर को, सूर्य फिंगर यहाँ पर मीडियम लेंथ में है, बिल्कुल स्ट्रेट सूर्य फिंगर है, यहाँ पर कोई भी कमी इस फिंगर में नजर नहीं आ रही, तो अच्छी क्रिएटिविटी इनके भीतर रहेगी और अच्छा सोशल सर्कल भी ऐसे व्यक्ति अपना क्रिएट कर लेते हैं। चलिए देखते हैं इनकी मरकरी फिंगर को। मरकरी फिंगर यहाँ पर थोड़ी शॉर्ट होती हुई नजर आ रही है, आप देख सकते हैं सूर्य फिंगर का जो फर्स्ट फैलेंज है वहाँ तक यह फिंगर नहीं पहुँच पा रही, लेकिन बिल्कुल स्ट्रेट है, हल्की सी लो सेट, काफी अच्छे कम्युनिकेशन स्किल्स इनके रहेंगे, लेकिन थोड़ी सी शाई नेचर रहने के चांसेस भी यहाँ पर काफी ज्यादा दिखाई दे रहे हैं। उसके अलावा आप देख सकते हैं फिंगर्स के ऊपर कुछ हल्की सीधी खड़ी रेखाएँ हैं, लेकिन साथ ही साथ कुछ आड़ी रेखाएँ भी यहाँ पर नजर आ रही हैं। कुछ इस तरह की रेखाएँ जो यहाँ पर नजर आ रही है आपको, बहुत ही हल्की रेखाएँ। यह रेखाएँ व्यक्ति को अग्रेसिव माइंडेड बनाती हैं और कुछ इस तरह की रेखाएँ जो अगर ज्यादा हो तो व्यक्ति की जो नेचर है काफी ज्यादा फ्रेंडली रहती है। तो यहाँ पर दोनों तरह के प्रभाव इनकी लाइफ में रहने वाले हैं। फिंगर्स के बीच में यहाँ पर काफी अच्छा गैप नजर आ रहा है, आप देख सकते हैं यहाँ पर काफी फेयर गैप है इनकी गुरु फिंगर और शनि फिंगर के बीच में, और इवन सूर्य फिंगर और इनकी शनि फिंगर के बीच में भी काफी ज्यादा गैप नजर आ रहा है, जिसकी वजह से काफी ज्यादा इंडिपेंडेंट टाइप की पर्सनैलिटी इनकी रहने वाली है। और साथ ही साथ थोड़ी सा थोड़ी सी जिद्दी नेचर भी ऐसे व्यक्ति की रहती है जिनके फिंगर्स के बीच में काफी सारे फेयर गैप नजर आ रहे हों।
चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी माउंट्स को, उसके बाद इनकी सभी रेखाओं को भी यहाँ पर चेक करेंगे। तो यहाँ पर अगर मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूँ तो कुछ इस तरह की लाइन बनकर सामने आ रही है, जिसमें आप देख सकते हैं इनका जो मरकरी माउंट हल्का सा लो सेट है, बहुत ज्यादा डाउन सेट नहीं है। और इवन इनके सूर्य, शनि और गुरु माउंट काफी हाई सेट हैं, जिनको बहुत अच्छी स्पेस यहाँ पर मिलती हुई दिखाई दे रही है। तो अगर हम बृहस्पति माउंट की बात करें तो यहाँ पर काफी प्रोमिनेंट माउंट है यह। उभरा हुआ बृहस्पति माउंट का होना बहुत अच्छा माना जाता है। ऐसा व्यक्ति अपनी लाइफ में काफी अच्छी नॉलेज गेन करता है और उस नॉलेज का यूज अपनी प्रोग्रेस में करता है। तो यहाँ पर काफी अच्छी नॉलेज इनकी नजर आ रही है और साथ ही साथ अंगूठे के ऊपर यहाँ पर यव का साइन भी बनता हुआ दिखाई दे रहा है। आपको ड्रॉ करके दिखाना चाहूंगा यह चिन्ह। कुछ इस एरिया में यहाँ पर आप देख सकते हैं यव का साइन बनता हुआ और अंगूठा, अंगूठे के साथ साथ यहाँ पर एक आड़ी रेखा इस तरह की जो आपको नजर आ रही होगी, जिसको हम रिंग ऑफ सोलोमन कहते हैं, या फिर इस तरह की रेखा होने से व्यक्ति स्पिरिचुअलिटी की तरफ बढ़ता है, दीक्षा रेखा भी इसको कहा जाता है। ऐसे इस तरह की रेखा होने की वजह से और यव का साइन यहाँ पर दोनों चीजें मौजूद हैं, इस वजह से काफी अच्छी नॉलेजेबल पर्सनैलिटी रहेगी। और साथ ही साथ यहाँ पर सिक्स सेंस व्यक्ति की काफी अच्छी रहती है। जब इस तरह के चिन्ह हाथ में मौजूद हों, ऐसे व्यक्ति आने वाली किसी भी घटना के बारे में पहले से ही अंदाजा लगा लेते हैं, पहले से ही भांप लेते हैं किसी भी तरह की घटना, चाहे वो अच्छी घटना हो या बुरी घटना हो। शनि माउंट की बात की जाए तो शनि माउंट यहाँ पर थोड़ा दबता हुआ नजर आ रहा है। आप देख सकते हैं यह एरिया यहाँ पर अंदर की तरफ दब रहा है, बहुत ज्यादा ऊपर की तरफ उठा हुआ एरिया हम इसको नहीं कह सकते। और साथ ही साथ यहाँ पर शनि रेखा जो है बहुत ज्यादा स्ट्रांग नहीं है। आप देख सकते हैं शनि रेखा की फॉर्मेशन कुछ इस तरह से हो रही है। यहाँ पर शनि रेखा मौजूद है और इस एरिया में शनि रेखा कुछ इस तरह की फॉर्मेशन के साथ मौजूद है। बहुत ही स्ट्रांग और लंबी शनि रेखा का अभाव यहाँ पर मुझे नजर आ रहा है। शनि रेखा का वीक रहना और शनि माउंट का अंदर की तरफ दबना, ये दोनों चीजें इंडिकेट करती हैं कि व्यक्ति को लाइफ में काफी ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। ऐसे व्यक्ति अपनी हार्डवर्क की वजह से ही लाइफ में आगे बढ़ पाते हैं। और शनि रेखा के बीच में ऐसी ब्रेक्स का होना, जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं 36 के आसपास की एज में ब्रेक है, उसके बाद यहाँ पर थोड़ी सी ओवरलैपिंग नजर आ रही है और आगे 58 के आसपास की एज में फिर से एक गैप नजर आ रहा है। तो इस तरह की गैप्स का होना इंडिकेट करता है कि व्यक्ति को लाइफ में कई बार अप्स एंड डाउन्स का सामना करना पड़ेगा, लाइफ में स्ट्रगल काफी ज्यादा रहेगी, काफी ज्यादा मेहनत इनकी लाइफ में रहेगी, तभी जाकर यह तरक्की कर पाएंगे। आगे देखते हैं इनके सूर्य माउंट को। भी यहाँ पर शनि माउंट की तरह थोड़ा सा अंदर की तरफ दब रहा है और एक स्ट्रॉन्ग सूर्य रेखा का अभाव है यहाँ पर। अब देख सकते हैं दो रेखाएं यहाँ पर नजर आ रही हैं कुछ इस तरह की। एक स्ट्रॉन्ग रेखा अगर हो, अगर कुछ इस तरह की कोई एक रेखा यहाँ पर मौजूद हो, लंबी रेखा, तभी उसके प्रभाव अच्छे मिल पाते हैं और व्यक्ति को काफी ज्यादा फेम मिलता है। यहाँ पर छोटे साइज की रेखाएँ होने से इंडिकेशन मिलती है कि जो रिकॉग्निशन है, जो फेम है सोसाइटी में, वो ऐसे व्यक्ति को ओल्ड एज में जाकर ही मिल पाता है और यंग एज में बहुत ज़्यादा फेम की एक्सपेक्टेशन यहाँ पर नहीं रख सकते। और ख़ास तौर पर यश मिलने में दिक्कतें रहती हैं जब भी सूर्य माउंट अंदर की तरफ दब रहा हो तो यहाँ पर कुछ इस तरह के चांसेस नजर आ रहे हैं। चलिए आगे देखते हैं इनके मरकरी माउंट को। तो मरकरी माउंट आप देख सकते हैं यहाँ पर थोड़ा सा लो सेट जरूर है, लेकिन एक उभरा हुआ माउंट है। एक अच्छा स्ट्रांग उभरा हुआ माउंट होना व्यक्ति को शार्प माइंड देता है। ऐसे व्यक्ति बिजनेस एक्यूमेन में काफी अच्छे होते हैं और कम्युनिकेशन स्किल्स ऐसे व्यक्ति की काफी स्ट्रांग रहती है। चलिए आगे देखते हैं इनकी मेजर लाइंस को। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी हार्ट लाइन बिल्कुल स्ट्रेट हार्ट लाइन और कुछ इस तरह से इनके बृहस्पति माउंट तक पहुँचती हुई। इस तरह की हार्ट लाइन इंडिकेट करती है कि ऐसे व्यक्ति काफी ज्यादा लॉयल एंड ऑनेस्ट होते हैं जिनकी हार्ट की लाइन बिल्कुल स्ट्रेट हो और सीधा बृहस्पति माउंट तक पहुँच जाए। ऐसे व्यक्ति स्पिरिचुअल भी काफी ज्यादा होते हैं और दिल से स्पिरिचुअलिटी को फॉलो करते हैं। हार्ट की लाइन यहाँ पर थोड़ी चेन्ड नजर आ रही है, आप देख सकते हैं हार्ट की लाइन में कुछ इस तरह के चेन टाइप के स्ट्रक्चर बनते हुए जो डाउनवर्ड ब्रांचेस हैं यहाँ पर नीचे की तरफ चलती हुई दिखाई दे रही हैं। हार्ट की लाइन अगर स्ट्रेट हो और बिल्कुल डीप कट हो तो काफी ज्यादा अच्छा रहता है, लेकिन जब इस तरह के आइलैंड फॉर्मेशन हार्ट की लाइन पर बने और डाउनवर्ड ऐसी ब्रांचेस हो तो यह इंडिकेट करती हैं कि व्यक्ति को अपनी हार्ट की हेल्थ का खास ध्यान रखना होगा। यहाँ पर थोड़ी सी दिक्कतें आ सकती हैं, ओल्ड एज में चलकर हार्ट की प्रॉब्लम को लेकर ब्लड प्रेशर जैसी प्रॉब्लम हो सकती है व्यक्ति को, और साथ ही साथ इमोशनल सेटबैक्स मिलने के चांसेस भी काफी ज्यादा बढ़ जाते हैं। इसके अलावा हार्ट की लाइन पर इस तरह का आइलैंड बनना जो यहाँ पर लगभग 70 की एज में नजर आ रहा है, यह हार्ट की हेल्थ के लिए बहुत ज्यादा अच्छा नहीं माना जाता। तो ओल्ड एज में चलकर यहाँ पर कुछ प्रॉब्लम हार्ट से रिलेटेड आने के चांसेस भी काफी ज्यादा स्ट्रांग नजर आ रहे हैं। चलिए आगे देखते हैं इनकी माइंड लाइन को। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं माइंड लाइन काफी ज्यादा स्ट्रेट है, लेकिन उसके ऊपर काफी सारी काटने वाली रेखाएँ जिनको हम स्ट्रेस लाइंस कहते हैं वो काफी ज्यादा नजर आ रही हैं। आपको ड्रॉ करके दिखाना चाहूंगा यहाँ पर यह जो रेखा है बिल्कुल स्ट्रेट चलने वाली, यह रेखा है माइंड की, और जो यह रेखाएं हैं जो बहुत ही बारीक लाइंस हैं इनकी हार्ट की लाइन को टच कर रही हैं, या कुछ रेखाएं यहाँ पर इनकी हार्ट की लाइन को क्रॉस कर रही हैं। इस तरह की रेखाएं स्ट्रेस लाइंस कहलाती हैं, और अगर स्ट्रेस लाइंस इनकी माइंड लाइन को इस तरह से इफेक्ट करें तो व्यक्ति को कोई ना कोई दिक्कत, मानसिक प्रॉब्लम होने के चांसेस भी रहते हैं और तनाव जैसी दिक्कत का सामना करना पड़ता है जब भी माइंड की लाइन के ऊपर इस तरह की राहु रेखाएं नजर आए। और ओवरऑल माइंड की लाइन स्ट्रेट है जो एक पॉजिटिव चीज है इनके लिए, जिसकी वजह से स्टेबिलिटी रहेगी। अदरवाइज अगर माइंड की लाइन भी झुकी हुई होती तो और भी ज्यादा प्रॉब्लम्स हो सकती थी। अदरवाइज यहाँ पर सिर्फ जो दिक्कत है वो यह जो रेखाएँ हैं, जो राहु रेखाएँ हैं, उनकी वजह से नजर आ रही है। मेनली इनकी जो माइंड लाइन है वो बिल्कुल स्ट्रेट है, बहुत ज्यादा झुकाव नहीं है, हल्का झुकाव यहाँ पर आकर नजर आ रहा है, लेकिन एक स्ट्रेट और सीधी माइंड की लाइन होने की वजह से स्टेबिलिटी रहेगी और माइंड इनका काफी शार्प भी रहने वाला है। चलिए आगे देखते हैं इनकी लाइन ऑफ लाइफ को, लाइफ की लाइन इनके बारे में क्या-क्या इंडिकेट करती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लाइफ की लाइन लगभग यहाँ पर एक सर्टन एज पर आकर यहाँ पर रुक रही है और आगे यहाँ पर इस तरह से कंटिन्यू हो रही है। तो यह लगभग 65 के आसपास की एज रहेगी, यहाँ पर यह ओवरलैपिंग नजर आ रही है। तो इस एज में चलकर थोड़ी सी दिक्कत होने के चांसेस, जैसे हमने इनकी हार्ट लाइन में भी यह प्रॉब्लम्स देखी, थोड़ी सी यहाँ पर दिक्कत आ रही है, तो सिक्सटीज की एज में यहाँ पर थोड़ी सी प्रॉब्लम आ सकती है। स्ट्रेस लाइंस यहाँ पर इनकी लाइफ लाइन को भी डिस्टर्ब करती हुई नजर आ रही है। तो इस तरह की स्ट्रेस लाइंस होने से थोड़ी सी हेल्थ प्रॉब्लम्स व्यक्ति को रह सकती हैं। लेकिन अगर हम एज की बात करें तो एज काफी लंबी रह सकती है, क्योंकि यहाँ पर थोड़ी सी ओवरलैपिंग है जिसमें कुछ दिक्कत होगी, लेकिन लाइफ इनकी लंबी रहेगी। 80 के आसपास की एज रहने के चांसेस हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं केतु एरिया के ऊपर फिश का साइन बनता हुआ, यह साइन काफी लकी माना जाता है। जिनके भी हाथ पर इस तरह का चिन्ह बनता है, ऐसे व्यक्ति को इनहेरिटेड प्रॉपर्टी मिलने के चांसेस रहते हैं, फॉरेन ट्रैवल करने के चांसेस बढ़ जाते हैं इस चिन्ह की वजह से, और ओवरऑल लाइफ को भी स्ट्रेंथ मिलती है, क्योंकि यहाँ पर यह रेखा ब्रेक हो रही है, उसके आगे से ही यह फिश का चिन्ह बन रहा है, तो यहाँ पर इनकी लाइफ को सेविंग फैक्टर मिल रहा है इस बेनिफिक चिन्ह की वजह से। और अगर हम बात करें इनके चंद्र माउंट की, तो आप देख सकते हैं चंद्र माउंट के ऊपर भी कुछ हल्की आड़ी रेखाएँ नजर आ रही हैं और इनकी जो माइंड लाइन है उसको भी कुछ रेखाएँ क्रॉस करती हुई, जो यहाँ पर डबल इंडिकेशन हो जाती है थोड़ी एंजाइटी की दिक्कत की, अदरवाइज कोई मेजर इशू नहीं है। यहाँ पर माइनर दिक्कतें यहाँ पर आ सकती हैं इनको एंजाइटी जैसी लाइफ में। और अगर हम शुक्र माउंट की बात करते हैं, शुक्र माउंट यहाँ पर काफी अच्छा है, उभरा हुआ है, जिसकी वजह से व्यक्ति को हर तरह की सुख सुविधाएँ लाइफ में मिल जाती हैं। मैरिड लाइफ के लिए यह माउंट काफी अहमियत रखता है। अगर यह माउंट अच्छा रहता है तो व्यक्ति की मैरिड लाइफ अच्छी रहती है। यहाँ पर हमने जैसे देखा इनका गुरु माउंट भी काफी स्ट्रांग है और इवन इनका शुक्र माउंट काफी यहाँ पर उभरा हुआ है, जिस वजह से एक अच्छी फैमिली लाइफ को यह एंजॉय कर पाएँगे। तो यह कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में, और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है, तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।